वेलकम फ्रेंड्स, हमने जो पिछले दिन पढ़ा था उससे संबंधित क्वेश्चन है, उसे देखते हैं। कहता है मेन्यू बार विकल्पों का उपयोग करने की तुलना में शॉर्टकट मेन्यू वर्ड के विभिन्न कमांडों पर शीघ्र पहुँच उपलब्ध कराता है। तो ये सही है, यदि हम शॉर्टकट मेथड से काम करेंगे तो हमारा काम जल्दी होगा। चलिए दूसरा है, संकुचित मेन्यू में सभी कमांड प्रदर्शित होते हैं। ये गलत है। संकुचित मेन्यू का मतलब हुआ, देखिए एम एस वर्ड में हम यहाँ पर हैं, संकुचित मेन्यू का मतलब होता है ये जो सामने आपको यहाँ दिखाई दे रहा है इस तरह से, ये हुआ। अब जैसे इसी में सारा कमांड दिख रहा है क्या? नहीं। जैसे हम यहाँ स्विच विंडो पे आएँगे तो यहाँ देखिए नीचे दिखाई देगा, मैक्रो पे आएँगे तो यहाँ नीचे दिखाई देगा। जैसे यहाँ मेलिंग्स में आते हैं तो यहाँ हम किसी ऑप्शन पे यहाँ आकर क्लिक करते हैं तो ये एक्सपेंड हो जाता है, है ना। तो संकुचित मेन्यू में नहीं दिखाई देता, ये एक्सपेंड होने के बाद उसमें क्या-क्या ऑप्शन है वो दिखाई देता है, ठीक है। तो संकुचित मेन्यू में सभी कमांड प्रदर्शित होते हैं, ये गलत है। वो एक्सपेंड होने के बाद सारा कमांड वहाँ पर दिखाता है। रूल्स दिखाएँ और छिपाएँ, यानी रूलर है यहाँ पर, है ना, दोनों के लिए व्यू रूलर का कमांड होता है, तो सही है। व्यू टैब में ही हमारा रूलर का ऑप्शन होता है। यहाँ व्यू टैब है हमारा, देखिए व्यू में यहाँ रूलर है। ये जो ऊपर आपको ये स्केल जैसा यहाँ पर दिख रहा है जिस पर वन टू थ्री इस तरह से लिखा है, या लेफ्ट में भी देखते हैं जो हम मार्जिन छोड़ने के लिए यूज़ करते हैं, तो यहाँ रूलर पर यदि क्लिक करते हैं यहाँ से, तो ये रूलर हमारा देखिए हट गया। यहाँ से देखिए स्केल हट गया और फिर हम रूलर पर ही क्लिक कर देंगे यहाँ पर रूलर, है ना, तो ये हमारा रूलर आ गया। ये व्यू टैब में होता है, तो ये हमारा सही है। व्यू टैब से ही वो आता है और व्यू टैब से ही हट जाता है। फिर है चौथा, वर्ड दस्तावेज के टाइपिंग क्षेत्र में चमकती हुई काली लंबवत रेखा इंसर्शन पॉइंट होती है, तो ये सही है। देखिए वर्ड डॉक्यूमेंट में हमारा ये जो लाइन आपको दिखाई दे रहा है, देखिए ये खिसक रहा है, स्पेस बार हम दबा रहे हैं, ये जो लाइन दिखाई दे रहा है ब्लैक कलर का, ये हमारा इंसर्शन पॉइंट कहलाता है। मतलब यहीं से अब हमारा कोई चीज़ टाइप होगा, जैसे हम टाइप करेंगे देखिए यहाँ से ही अभी लिखाएगा जहाँ आपका ये कर्सर रहेगा। तो वही है हमारा कि वर्ड दस्तावेज के टाइपिंग क्षेत्र में चमकती हुई काली लंबवत रेखा इंसर्शन पॉइंट होती है, ये हमारा सही है। चलिए इसके बाद है दस्तावेज में मार्जिन को सेट करने के लिए स्क्रॉल बार का उपयोग किया जाता है, ये गलत है, ये गलत है, स्क्रॉल बार का उपयोग नहीं होता है। ये स्क्रॉल बार हुआ हमारा यहाँ पर, इसे हम देखिए राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा होगा, इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं। ये पेज को ऊपर नीचे ले जाने के लिए होता है, यानी दूसरे पेज में तीसरे पेज में इस तरह से जाने के लिए होता है, है ना। स्क्रॉल बार वो नहीं है। मार्जिन सेट करने के लिए ये रूलर है हमारा यहाँ पर, यहाँ देखिए हम टू हेडेड एरो बनेगा, इसे खिसका सकते हैं इस तरह से, आगे मार्जिन सेट कर सकते हैं, पीछे कर सकते हैं, है ना। फिर हम या नहीं तो यहाँ पर हमारा पेज लेआउट टैब या मेन्यू होता है, यहाँ से हमारा मार्जिन सेट करने का ऑप्शन होता है, ठीक है।
तो दस्तावेज में मार्जिन को सेट करने के लिए स्क्रॉल बार का उपयोग किया जाता है, ये गलत है। अब है शॉर्टकट मेन्यू देखने के लिए हमें क्या करना होता है। शॉर्टकट मेन्यू देखने के लिए हमें क्या करना होगा, तो माउस के दाहिने भाग पर क्लिक करना होता है। मतलब जैसे वर्ड में हम आ जाते हैं यहाँ पर, आपको यहाँ शॉर्टकट मेन्यू देखना हो तो आपको क्या करना है, माउस यहाँ पर खाली जगह पर राइट क्लिक करना है, तो ये आपको शॉर्टकट मेन्यू यहाँ पर इस तरह से दिखा रहा है। यानी माउस को क्या करना है, राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने से शॉर्टकट मेन्यू दिखाई देता है। तो ये दूसरा ऑप्शन इसका होगा। फिर है हमारा निम्नलिखित में से किसे सेट करने के लिए क्षैतिज स्केल शीघ्रता के साथ उपयोग किया जाता है। तो क्षैतिज स्केल वही हमारा क्या सेट करने के लिए, तो मार्जिन या टैब या इंडेंट, ये उपरोक्त सभी हो जाएगा, है ना। मार्जिन सेट करने के लिए हम, भी हमारा होता है, ये हुआ क्षैतिज स्केल आपका, यहीं पर ये क्षैतिज स्केल है, यहाँ से हम मार्जिन भी सेट कर सकते हैं, या हम यहाँ से इंडेंट भी, देखिए जैसे हमारा ये यहाँ पर लिखा है, ये हमारा थोड़ा आगे खिसक जाए तो इस तरह से हम इसे इंडेंट यहाँ पर आगे कर सकते हैं, इसे खिसका सकते हैं, या आप इसे जो है लेफ्ट बटन दबाकर देखिए अब हमारा यहाँ से टाइप होगा, है ना। तो ये इंडेंट भी खिसकाने के लिए होता है या मार्जिन भी सेट करने के लिए होता है। टैब भी हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। हम यहाँ पर जैसे क्लिक कर दें तो अब हमारा क्या होगा, यहाँ पर यदि इधर है तो हम टैब दबाएंगे तो डायरेक्ट कर्सर हमारा यहाँ आ जाएगा, देखिए यहाँ आ गया, है ना। तो ये टैब सेट करने के लिए भी होता है। तो सही है, उपरोक्त सभी इसका आंसर हमारा हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टार्ट बटन का उपयोग करके वर्ड प्रोग्राम को शुरू करने के लिए क्या कमांड होता है। तो ये पहले होता था एमएस जो हमारा वर्ड जो है 2007 वर्जन में था, क्या था, स्टार्ट बटन का उपयोग करने के लिए हम जाते थे कहाँ, तो स्टार्ट पर क्लिक करते थे, फिर ऑल प्रोग्राम्स में जाते थे, फिर वहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में जाते थे और फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड 2007 सेलेक्ट करते थे। ठीक है, यहाँ देखिए नोट्स में भी हम दिखाते हैं। एमएस वर्ड प्रोग्राम शुरू करने के लिए स्टार्ट पे पहले क्लिक करेंगे पहले, फिर ऑल प्रोग्राम्स में जाएंगे, फिर यहाँ माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में जाएंगे और फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड चुनेंगे। लेकिन यदि अभी आपको वर्ड स्टार्ट करना हो तो सिंपल सा हम विंडो बटन प्रेस करते हैं, वर्ड टाइप कर देते हैं, तो देखिए वर्ड आ गया। या हम यहाँ पर विन वर्ड लिखते हैं, win word, W I N win word, एक साथ लिखना है। या आप क्या कर सकते हैं, विंडो के साथ आर करेंगे रन कमांड, और यहाँ हम टाइप कर देंगे विन वर्ड, यहाँ से भी हमारा वर्ड एप्लीकेशन खुल जाता है। ठीक है, तो ये अभी नया मेथड है हमारे यूज़ के लिए। अब हम मेल मर्ज से संबंधित जो है यहाँ पर चैप्टर देख रहे हैं, उसका क्वेश्चन भी यहाँ पर देखेंगे। तो मेल मर्ज में ध्यान देने वाला बात जो होगा वो देखते हैं।
यहाँ पर आपको ध्यान देना है मेल मर्ज में दस्तावेजों के प्रकार। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था, एक डेटा सोर्स बार बार आ रहा था क्वेश्चन, आप यदि पिछला वीडियो देखे होंगे तो। तो मेल मर्ज में तीन प्रकार के दस्तावेजों की आवश्यकता होती है। एक मुख्य दस्तावेज, मुख्य दस्तावेज क्या होता है? तो जैसे आपका हो गया जो लेटर हम लिखते हैं, या इन्वेलप हो गया, या मेलिंग लेबल हो गया, ये हमारा मुख्य दस्तावेज होता है। फिर डेटा स्रोत या डेटा सोर्स इंग्लिश में ऑप्शन था वहाँ। डेटा स्रोत वह फाइल होती है जिसमें नाम और पता या अन्य प्रकार की जानकारी होती है। और फाइनल हमारा होता है मर्ज दस्तावेज, मतलब ये जो मुख्य दस्तावेज और डेटा स्रोत है इस दोनों को मिलाकर हमारा बन गया मर्ज दस्तावेज। जब आप मुख्य दस्तावेज को डेटा स्रोत के साथ मर्ज करते हैं तो मर्ज दस्तावेज नामक तीसरे दस्तावेज का निर्माण हो जाता है। तो ये तीन चीज़ हमें ध्यान रखना है। मेल मर्ज में तीन चीज़ की आवश्यकता होती है। मुख्य दस्तावेज की, जो हमारा लेटर होता है प्रायः, या लिफाफा इन्वेलप हो गया, या मेलिंग लेबल हो गया, है ना। और डेटा स्रोत में हम क्या करते हैं, नाम और एड्रेस देते हैं। और मर्ज दस्तावेज में हमारा दोनों मिलाकर हो गया, यानी उसमें लेटर भी रहेगा और उसका नाम पता भी वहाँ पर लिखा रहेगा। तो ये मुख्य बात था जो हमें ध्यान में रखनी थी। बाकी हम एम एस वर्ड में आकर यहाँ से मेल मर्ज के बारे में देखते हैं। तो मेल मर्ज में जो हमें पूछा गया था यहाँ पर सबसे पहले तो मेल मर्ज का ऑप्शन किस टैब में होता है, तो या किस मेन्यू में होता है। तो यहाँ पर होता है हमारा मेलिंग्स टैब या मेलिंग्स मेन्यू। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। इसमें जो पूछा गया क्वेश्चन था कि मेल मर्ज में हमारा यहाँ पर कितने तरह का जो है डॉक्यूमेंट हम ले सकते हैं, तो letters, email messages, envelopes, labels और डायरेक्टरी। ये हमारा हो गया क्या यहाँ पर आपको, ये हो गया हमारा मुख्य दस्तावेज। तो मेल मर्ज में जो मुख्य दस्तावेज होता है वो कितना तरह का होता है, तो यहाँ आएंगे हम मेलिंग्स में, स्टार्ट मेल मर्ज में लेटर होता है, ईमेल होता है, इन्वेलप होता है, लेबल होता है, डायरेक्टरी होता है। मतलब एक दो तीन चार पाँच, पांच तरह का जो है हमारा मुख्य दस्तावेज होता है। ठीक है, अब यहाँ हम step by step mail merge wizard पर क्लिक करते हैं। तो पहला जो ऑप्शन होता है हमारा, ये पूछता है what type of document are you working on, मतलब आप किस तरह के डॉक्यूमेंट पर काम करना चाहते हैं। ये भी पूछा गया है कि फर्स्ट स्टेप मेल मर्ज के पहले स्टेप में क्या ऑप्शन आता है, क्या पूछा जाता है। तो हमसे पूछा जाता है कि आप किस तरह के जो है डॉक्यूमेंट पर काम करना चाहते हैं, लेटर में, या ईमेल मैसेजेस बनाना चाहते हैं, या इन्वेलप बनाना चाहते हैं, या लेबल बनाना चाहते हैं, या डायरेक्टरी बनाना चाहते हैं। हम यहाँ लेटर सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देते हैं। तो दूसरे ऑप्शन में हमसे क्या पूछा जाता है, how do you want to set up your letters, मतलब आपका जो है कैसे इसको सेटअप करना चाहते हैं, आपका लेटर पहले से बना है या आप बनाना चाहते हैं। यहाँ तीन चीज़ पूछा जाता है, यूज़ दी करंट डॉक्यूमेंट, मतलब यही डॉक्यूमेंट आपको यूज़ करना है, या स्टार्ट फ्रॉम ए टेम्पलेट, कोई नया टेम्पलेट लेकर स्टार्ट करना है, या स्टार्ट फ्रॉम एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट, मतलब पहले से हमारा कोई बना हुआ है उसे हमें ओपन करना है। तो ये तीन चीज़ यहाँ पर दूसरे स्टेप में पूछा जाता है। नेक्स्ट करते हैं यहाँ से।
तीसरा स्टेप भी हमसे पूछा गया है कि यहाँ जो तीसरे स्टेप में आपको पूछा जाता है रिसिपिएंट का ऑप्शन होता है। यहाँ होता है use an existing list, select from Outlook contacts और टाइप ए न्यू लिस्ट, ये तीन ऑप्शन यहाँ पर आता है। तो इसी में से कोई चौथा ऑप्शन दे दिया था जो कि हमारा आंसर नहीं था। तो यहाँ मेल मर्ज में जो तीसरा स्टेप है हमारा, उसमें हमें आता है सेलेक्ट रिसिपिएंट का ऑप्शन। उसमें तीन ऑप्शन होता है, use an existing list, select from Outlook contacts और टाइप ए न्यू लिस्ट। यदि आप टाइप ए न्यू लिस्ट पर क्लिक करते हैं तो हमें यहाँ क्रिएट का ऑप्शन मिलता है। इस क्रिएट में आने के बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था कि मेल मर्ज में यहाँ पर जो एड्रेस लिस्ट है, क्या इसमें पिन कोड का ऑप्शन होता है? पिन का, तो पिन का ऑप्शन नहीं होता है, जीप कोड का ऑप्शन होता है। हम यहाँ पिन का जो है ऑप्शन ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी लेवल पूछा था कि इसमें कौन-कौन सा जो है डेटा का हेडिंग होता है, title, first name, last name, company name, address, address line one होता है और फिर एड्रेस लाइन टू होता है, सिटी होता है, स्टेट होता है, जिप कोड है, कंट्री है, होम फोन है, वर्क फोन है और ईमेल एड्रेस है। तो क्वेश्चन में ऑप्शन दे दिया था कि इसमें से कौन सा नहीं है। आप पिछला वीडियो देखेंगे वहाँ पर आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, है ना। तो वहाँ पर हमारा पिन कोड का ऑप्शन नहीं है, जिप कोड का यहाँ पर ऑप्शन रहता है। जैसे पूछ देगा मोबाइल नंबर का ऑप्शन है तो नहीं है, वर्क फोन और ईमेल एड्रेस या होम फोन का ऑप्शन वहाँ पर रहता है, ठीक है। चलिए इसे स्किप कर देते हैं, यहाँ से क्लोज कर देते हैं, नहीं तो। अब यहाँ हम स्प्रेडशीट के बारे में थोड़ा देखते हैं, जो एम एस एक्सेल के नाम से भी हम जिसे जानते हैं, है ना। स्प्रेडशीट एक बहुत बड़ी शीट होती है जिसमें डाटा और जानकारी लाइनों यानी रो और कॉलम में व्यवस्थित होती है। जैसे हम यहाँ विंडो बटन दबाकर एक्सेल यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं, एंटर कर देते हैं। ये हमारा रो हो गया, first row, second row, third row, इस तरह से जो एक दो तीन लिखा है इसे रो कहते हैं, और जो ए बी सी डी इस तरह से लिख रहा है इसे कॉलम कहते हैं। तो क्वेश्चन पूछा भी गया था ए जो एम एस एक्सेल है उसमें कॉलम किस प्रकार से या किस तरह से दिखाता है, तो ए बी सी डी इस तरह से कॉलम का नाम होता है। दूसरा हमें ध्यान देना है एक्सेल में, एक्सेल 2007 हो या अभी 2013 हो या 2016 हो, किसी से क्वेश्चन यहाँ तक पूछ देगा हमें। तो एक्सेल में हमारा जो रो होता है वो टोटल होता है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर, यानी रो इस तरह वाला एक दो तीन इस तरह से जो है ये हम कंट्रोल डाउन एरो करते हैं। देखिए टोटल जो रो है नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर होता है। कंट्रोल अप एरो कर देते हैं, ऊपर आ गए हम। और जो कॉलम होता है वो हमारा सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम होता है। ये हमारा जो कॉलम होगा ए बी सी डी इस तरह से, ये लास्ट कितना होगा सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम होता है। लास्ट कॉलम पे जाने के लिए हम कंट्रोल के साथ राइट एरो कर देते हैं।
लास्ट जो कॉलम है हमारा उसका नाम है X F D. Last column का नाम है एक्स एफ डी। फिर हमें फर्स्ट में आ जाना है शुरुआत में, तो कंट्रोल लेफ्ट एरो कर देते हैं, शुरुआत में आ गए, ठीक है। यहाँ दिया भी है, देखिए अंतिम कॉलम हमारा क्या है, एक्स एफ डी होता है। चलिए अब आगे देखते हैं। अब यदि हमें माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल जो 2007 से क्वेश्चन पूछ देगा कि स्टार्ट करने के लिए एक्सेल कैसे स्टार्ट करते हैं, तो स्टार्ट करने के लिए यदि स्टार्ट बटन से करें तो स्टार्ट बटन पर सबसे पहले क्लिक करेंगे, फिर हम ऑल प्रोग्राम्स में जाएंगे, फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में जाएंगे और फिर हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2007 या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल 2007 पर क्लिक करेंगे। तो ये स्टेप हमें याद रखना है। पहले हम स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे, फिर ऑल प्रोग्राम्स में जाएंगे, फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का चयन करेंगे, फिर हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल 2007 पर क्लिक कर देंगे, हमारा एक्सेल शुरू हो जाएगा। यदि अभी हमें पूछ दे कि एक्सेल 2016 या एक्सेल 2013 स्टार्ट करना है तो कैसे करेंगे। हमें जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का पूछा गया है वो एक्सेल 2016 का पूछा गया, लेकिन सिलेबस में तो जो हमारा दिया है कि NIOS 336 कोड से परीक्षा होगी तो उसमें हमारा 2007 है। तो चलिए हम यहाँ पर देखते हैं जो हमारा 2016 है उसमें या 2013 है उसमें कैसे खुलेगा। तो हम यहाँ विंडो बटन प्रेस कर देंगे और यहाँ पर टाइप कर देंगे Excel, E X C E L, Excel. बस यहाँ एंटर करेंगे और हमारा देखिए एक्सेल यहाँ पर ओपन हो जाएगा। ये पहले से खुला था, इसे हम क्लोज करके फिर से खोलते हैं। विंडो बटन दबाएंगे, एक्सेल टाइप करेंगे, एंटर कर देते हैं, बस ये एंटर कर देंगे, एक्सेल हमारा ओपन हो गया। या दूसरा तरीका, विंडो बटन के साथ हम आर प्रेस करेंगे और यहाँ पर एक्सेल टाइप कर देंगे, E X C E L, then enter कर देंगे और फिर से एक बार एंटर कर देते हैं। ये हमारा ब्लैंक वर्कबुक सामने आ गया। तो ये अभी का तरीका है 2016 या 2013 एम एस जो एक्सेल का पूछ देगा उसके लिए। 2007 का पूछेगा तो हम बताएंगे इस तरह से start all programs, Microsoft Office, then Microsoft Office Excel 2007। या आप यहाँ पर देखिए रन कमांड से भी हम जो एक्सेल 2007 है वहाँ पर हम रन कमांड से भी कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है देखिए, तो वही विंडो के साथ आर प्रेस करेंगे और एक्सेल टाइप करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, एक्सेल वहाँ पर खुल जाएगा। ठीक है, अब हम जानते हैं कि वर्कशीट हम कैसे नया जोड़ते हैं या वर्कशीट का नाम कैसे इंसर्ट करते हैं या नया वर्कशीट हम कैसे जो है यहाँ पर इंसर्ट करेंगे। तो एक्सेल में आ जाते हैं। यदि आपको नया सीट लेना है तो देखिए बगल में जो ये प्लस बना है न्यू सीट का, यहाँ नीचे आपको ध्यान देना है, बगल में जो यहाँ पर सीट वन के बगल में प्लस बना न्यू सीट का, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पर एक नया सीट आ गया।
या आप क्या कर सकते हैं, यहीं पर आपको इस सीट टू जैसे लिखा या सीट वन लिखा, किसी पर आकर यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है, देन यहाँ पर हमें जाना है इंसर्ट में, इंसर्ट करेंगे और यहाँ हमारा वर्कशीट सेलेक्ट है, ओके कर देंगे। तो देखिए इसके बगल में यहाँ पर जो है एक सीट इंसर्ट हो गया, है ना। या यही हम होम टैब पर ही यहाँ पर देखिए सेल्स ब्लॉक में इंसर्ट का ऑप्शन है, यहाँ पर हम करेंगे इंसर्ट सीट, तो यहाँ हमारा सीट इंसर्ट हो जाएगा। यहाँ देखिए चौथा सीट आ गया। या एक शॉर्टकट की भी याद रखेंगे, शिफ्ट के साथ में आपको F11 की प्रेस करना है, नीचे देखिए आपका सीट फाइव आ गया। फिर से करते हैं शिफ्ट के साथ F11 फंक्शन की, तो देखिए यहाँ पर सीट जो है हमारा सिक्स आ गया। तो इस तरह से हम सीट इंसर्ट करते हैं। यदि आपको सीट को डिलीट करना हो तो जिस सीट को डिलीट करना हो वहाँ पर पहले करेंगे क्लिक, देन राइट क्लिक करते हैं और यहाँ ऑप्शन होता है डिलीट। ये देखिए राइट क्लिक करने पर ऑप्शन हो रहा है डिलीट, यहाँ से हम डिलीट कर देंगे। जिस सीट को डिलीट करना हो वहाँ आकर आप डायरेक्ट राइट क्लिक कर सकते हैं और फिर डिलीट, इस तरह से भी, है ना। जैसे हमें सीट वन डिलीट करनी हो, हम यहाँ सीट वन के पास आएंगे, डायरेक्ट राइट क्लिक करेंगे, देन डिलीट कर देंगे, ये सीट हमारा डिलीट हो गया। और नाम परिवर्तन करना, तो चलिए सीट का नाम कैसे बदलते हैं। जैसे ये हमारा सीट सिक्स का नाम बदलना है तो यहाँ पर आपको करना है डबल क्लिक। तो देखिए ये सीट सेलेक्ट हो गया हमारा, सीट सिक्स लिखा हुआ। बस हम यहाँ पर नाम नया लिख कर एंटर कर देंगे, ये हमारा सीट का नाम बदल गया। या दूसरा तरीका सीट का नाम बदलने का, जिस सीट का नाम बदलना हो वहाँ आकर आपको राइट क्लिक करना है, देन यहाँ से रीनेम सेलेक्ट कर लेना है, रीनेम, और यहाँ पर हम नाम जो है सीट का जो भी रखना चाहते हैं वो हम यहाँ पर नाम रखकर एंटर कर देंगे। ठीक है, तो इस तरह से हम सीट का नाम बदल सकते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं। अब है आपका डाटा संपादित करना यानी एडिट करना। तो यहाँ देखिए एक F2 की है, इसका क्या यूज होता है देखते हैं एक्सेल में। यहाँ पर जैसे हमें मान लीजिए यहाँ पर कुछ लिखना हो, हम फॉन्ट साइज अधिक कर देते हैं। यहाँ हमने जैसे नेम का स्पेलिंग हम गलत लिख देते हैं, एन एम ई कर देते हैं। ठीक, यदि आपको इसकी स्पेलिंग ठीक करनी हो, आप चाहते हैं केवल इसमें हम ए ऐड करें, तो इसे आपको एडिट करना होगा। तो सेल में एडिट करने के लिए हम F2 प्रेस करते हैं। F2 जैसे ही करेंगे कर्सर इसके अंदर आ गया, हम एरो की से इधर आ जाएंगे और यहाँ पर ए लिखकर एंटर कर देंगे, तो ये नेम हमारा ठीक हो गया, है ना। यदि आप इस तरह से कुछ लिखकर, जैसे हमें क्लास लिखना होता, क्लास सी एल ए एस हमने लिख दिया, खाली एंटर कर दिया, तो ये गलत है, तो हम यहाँ पर करेंगे क्लिक। यदि आप बिना F2 के लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, ये आपका पहले वाला डिलीट हो जाएगा। देखिए हम जैसे ही सी लिख रहे हैं, पहले वाला हमारा हट गया, सी एल ए एस एस इस तरह से। तो इसलिए F2 सेल को एडिट करने के लिए क्या होता है, F2। वही है यहाँ पर संपादित किए जाने वाले उस सेल का चयन करें जिसमें डाटा हो, और उसके बाद हम F2 दबाएंगे। और यदि कुछ गलत लिख दिए तो आप बैक स्पेस की दबाएं और फिर आप अपना जो है सही चीज टाइप करेंगे। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं।
नेक्स्ट है पढ़ने के लिए यहाँ पर हमें सेल या रो या कॉलम इंसर्ट करना या सेल डिलीट करना। तो देखते हैं एक्सेल में हम यहाँ पर आ गए। अब मान लीजिए जैसे हमने यहाँ पर नेम लिखा, हमें जो है यहाँ पर नेम लिख देते हैं, यहाँ पर हम कर देते हैं मान लीजिए फादर्स नेम, ठीक है। अब आपको नेम और फादर्स नेम के बीच में मान लीजिए कि क्लास इंसर्ट कराना है, तो हम कैसे करेंगे? तो फादर्स नेम के पहले हमें करना है, इस सेल में हम कहीं पर रह सकते हैं या ऊपर हम यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, देन राइट क्लिक करना है, इंसर्ट में आना है, तो देखिए यहाँ पर हमारा इससे पहले कॉलम इंसर्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम लिख देते हैं क्लास। या दूसरा तरीका, हमने यहाँ ऊपर क्लिक किया था, अब यदि आप इस सेल में कहीं पर रहेंगे तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। मान लीजिए क्लास के बाद हमें रोल नंबर करना हो तो फादर्स नेम से पहले करना है, तो यहाँ पर हम कहीं पर क्लिक रखेंगे, देन यहीं पर राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट में आएँगे। अब आपसे यह पूछेगा कि आप कहाँ इंसर्ट करना चाहते हैं, है ना, क्या इंसर्ट करना चाहते हैं। तो यहाँ हम कर देंगे एंटायर कॉलम, देन कर देंगे ओके। तो देखिए फादर्स नेम से जस्ट पहले आपका एक कॉलम इंसर्ट हो गया। अब हम यहाँ पर रोल नंबर इस तरह से टाइप कर देते हैं। फिर यदि आपको कोई कॉलम इसमें से डिलीट करना हो तो हम यहीं ऊपर देखिए जो कॉलम का हेडिंग नेम है यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, देन डिलीट ऑप्शन है, डिलीट कर देंगे, ये डिलीट हो गया। यदि आप इस कॉलम में आकर कहीं पर राइट क्लिक करके डिलीट करेंगे तो यहाँ आपसे पूछेगा कि आप क्या डिलीट करना चाहते हैं, रो या कॉलम। तो हम कर देते हैं एंटायर कॉलम, तो ये फादर्स नेम वाला कॉलम हमारा डिलीट हो जाएगा। जैसे ये क्लास वाला रो हमारा डिलीट हो जाए, रो ये लाइन हमारा खत्म हो जाए, जो हमने यहाँ पर कुछ लिख दिया, यहाँ पर कुछ लिख दिया, तो ये रो हमारा डिलीट हो जाए। तो हम यहाँ पर करते हैं राइट क्लिक, देन डिलीट करेंगे और यहाँ पर हम एंटायर रो सेलेक्ट करेंगे और फिर ओके कर देंगे, तो ये रो हमारा खत्म हो जाएगा, है ना। और यदि आप रो के नंबर पर क्लिक करते हैं तो आपसे पूछेगा नहीं कि क्या डिलीट करना है। देखिए यहाँ हमें जैसे पाँच नंबर रो में इसमें लिखा है, तो यहाँ हम पाँच नंबर रो जो है यहाँ पर आकर राइट क्लिक करते हैं, देन डिलीट कर देते हैं, तो ये हमसे नहीं पूछ रहा है, डायरेक्ट डिलीट हो गया। तो इस तरह से हम कॉलम या रो इंसर्ट कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं। ये है रो और कॉलम का आकार हम कैसे बदलते हैं, तो ये हमें पूछा गया था। देखिए यदि आपको कॉलम की हेडिंग बढ़ानी हो या विड्थ बढ़ानी हो तो उसके लिए ऑप्शन कहाँ पर होता है? होम टैब पर यहाँ देखिए सेल्स ब्लॉक में फॉर्मेट का ऑप्शन है। यहाँ से हम row height, auto fit row height, column width, auto fit column width, default width, इसका यूज करके जो है हम यहाँ पर काम कर सकते हैं। रो की हाइट बढ़ा सकते हैं या कॉलम का विड्थ बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। Row height, auto fit row height, column width और ऑटो फिट कॉलम विड्थ, और एक ऑप्शन है डिफॉल्ट विड्थ का, ठीक है। तो यहाँ से हमारा ये ऑप्शन होता है फॉर्मेट में आने के बाद, होम टैब पर फॉर्मेट में आने के बाद। तो यही क्वेश्चन हमसे पूछा गया था।
अब है सेल को कॉपी या मूव करना, तो चलिए यहाँ पर आते हैं हम। कॉपी या मूव करने में देखिए हम कहीं पर क्या लिखते हैं, जैसे 10 कर देते हैं, यहाँ 12 कर देते हैं और यहाँ पर हम फार्मूला लगा देते हैं। मान लीजिए और नंबर लिख देते हैं, 20 लिख देते हैं, यहाँ फार्मूला लगाते हैं, बराबर sum bracket open first cell address colon last cell address, यहाँ पर ब्रैकेट बंद एंटर कर देते हैं। तो यहाँ हमारा नंबर है और ये हमारा फार्मूला है, ठीक। यदि आपको केवल फार्मूला कॉपी करना हो, है ना, यहाँ पे हम फॉर्मेट भी कर देते हैं, यहाँ पे थोड़ा ऐसा फॉर्मेटिंग भी लगा देते हैं। अब हमें इसमें से केवल फार्मूला लेना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर कंट्रोल सी से इसे कॉपी कर लेंगे और जैसे हमें यहाँ पेस्ट करना हो तो हम यहाँ पेस्ट स्पेशल करेंगे, यानी कंट्रोल अल्टर वी करेंगे और हमें यहाँ पर देखिए बताएगा कि क्या आपको लेना है यहाँ पर, तो हमें केवल इसका फॉर्मूला लेना है, तो फॉर्मूला सेलेक्ट कर देंगे और ओके कर देंगे। तो इसमें केवल क्या आ गया, फॉर्मूला आ गया, ना कि उसका कोई फॉर्मेटिंग। देखिए यहाँ पर हम F2 करते हैं सेल को एडिट करने के लिए, तो यहाँ पर देखिए फॉर्मूला कॉपी होकर आ गया, ठीक है। या इसे कॉपी करने के लिए हम यहीं पर क्लिक करते हैं, यहाँ हमारा ऑप्शन होता है कॉपी का, कॉपी करेंगे और जहाँ हमें पेस्ट करना होगा वहाँ पर क्लिक करेंगे। देन यहीं पर हमारा ऑप्शन है पेस्ट का और यहाँ से हम पेस्ट में फॉर्मूला सेलेक्ट करके क्लिक कर देंगे, ठीक।